हेलो एवरीबॉडी, मैं हूं सैयद ताहा कादरी फ्रॉम KMTalks और आज फिर आपके सामने लेकर आया हूं एक इंटरेस्टिंग वीडियो जो कि रिलेटेड है, आप जानते हो, इकोनॉमिक्स से। अब इकोनॉमिक्स से रिलेटेड है तो आपकी जेब पर इसका बोझ तो पड़ेगा ही पड़ेगा, पड़ता भी होगा। आप गाड़ी का इस्तेमाल करते हो, Diesel की गाड़ियों का, पेट्रोल की गाड़ियों का, और आप देख चुके हो कि एक तरफ आप उधर पेट्रोल जलता है, इधर आपका दिल जलता है। दोनों में एक फ़र्क है। फ़र्क ये है कि जब पेट्रोल उधर जलेगा तो आपका दिल जलेगा ही जलेगा, क्योंकि आपका पैसा लगा है। आइए मैं समझाता हूँ कि पेट्रोल के साथ आपका दिल क्यों जलता है, उसका कारण आपको इस वीडियो में पता चलेगा। यानी the hike in petrol prices, why it is so in India, ऐसा भारत में क्यों है, कैसे हाइक हो गया प्राइस। आपने मध्य प्रदेश में सुना, एमपी में, कि प्राइस चला गया सौ के ऊपर, दिल्ली में 85 क्रॉस कर चुका है। तो अब जब इतना आग लगी हुई है पेट्रोल में, तो मैं आपको समझाता हूं कि पेट्रोल के प्राइसेस में क्यों आग लगी है। पेट्रोल वैसे भी आग लगाने के काम ही आता है, तो आपको समझाते हैं, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करेंगे। इकोनॉमिक्स के कुछ टर्म्स हैं जो आपको समझने होंगे। देखिए, एक चीज़ होती है crude oil, आपने सुना होगा, कच्चा तेल जिसको हम बोलते हैं सिंपली सीधी भाषा में। पेट्रोल की दो तीन ऑयल रिफाइनरीज हैं, दो तीन ऑयल के वेल्स हैं भारत में, जो कि असम और महाराष्ट्र और गुजरात में आपको मिलेंगे। तीन लोकेशंस हैं। नाइन्थ की सोशल साइंस आप पढ़ेंगे, उसमें आपको ऑयल पंप्स के बारे में जानकारी मिलेगी, ऑयल रिफाइनरीज के बारे में जानकारी मिलेगी। मैं आपको स्टैटिक जीके बता रहा हूँ शुरू में अभी। तो देखिए, तीन चीज़ें हैं जो आपके इकोनॉमिक फैक्टर पर असर डालती हैं, आपके जीवन के इकोनॉमिक फैक्टर पे, चाहे वो पेट्रोल का प्राइस हाइक हुआ हो या किसी दूसरी चीज़ का। पेट्रोल की बात करते हैं। crude oil जो है वो जब भारत में आता है, यानी कच्चा तेल जब भारत में आता है तो उसकी प्राइस अलग होती है और भारत में आने के बाद उसका प्राइस अलग हो जाता है, राइट। दोनों में फ़र्क है। मगर सरकार इसको कहती है कि जो वहाँ के प्राइसेस हैं हम उसी के प्रोपोर्शनल में रखेंगे भारत के प्राइसेस, गवर्नमेंट ऑफ India कहती है। ये एक सेकेंड वे है, ये एक सेकेंड सोर्स है, एक सेकेंड इंफॉर्मेशन है, प्राइमरी इंफॉर्मेशन नहीं है। प्राइमरी इंफॉर्मेशन मैं आपको देता हूँ। प्राइमरी इंफॉर्मेशन ये है कि जब मान लीजिए कि sixty three barrel, sixty three dollar पर बैरल है वहाँ का crude oil, यानी पर बैरल जो है सिक्सटी बैरल गिना जाता है ऑयल को, तो आ, उसकी मैं बता रहा हूँ कि सिक्सटी थ्री डॉलर, डॉलर में हम कहेंगे सिक्सटी थ्री डॉलर पर बैरल अगर प्राइस है आ, बाहर की कंट्री में, तो वो भारत आने के बाद जब भारत में एंट्री करेगा तो India की गवर्नमेंट यानी State government और central government दोनों जिम्मेदार होती है, पूरी तरह से जिम्मेदार होती है प्राइस हाइक करने के।
अब ये सौ रुपये वाला मामला जो पहुंचा है, प्राइस सौ रुपये के पार जा रहा है, सौ रुपये जा रहा है, ये क्यों हुआ है? नहीं होना चाहिए था। फैक्टर ये था कि लॉकडाउन में, लॉकडाउन हुआ तो लॉकडाउन में हमने गाड़ियाँ वाड़ियाँ तो बंद ही कर दी, पैदल भी घर से निकलने को नहीं मिला। तो अब बताइए, प्राइजेस हाइक नहीं होने चाहिए थे, प्राइजेस गिरने चाहिए थे। और इंटरनेशनल मार्केट में crude oil की प्राइजेस गिर गई थी। आप लॉकडाउन का डेटा उठाकर देखिए, बहुत गिर गई थी। तो इतनी जल्दी कैसे ऊपर चली गई हो, इतनी ज़्यादा ऊपर क्यों चली गई? कारण आपको बताता हूँ। जो भारत में जब प्राइस बाहर गिर गया, यानी आउटसाइड द कंट्री, ईरान में, सऊदी में, अमेरिका में, जहाँ जहाँ ऑयल ज़्यादा मिलता है, तीन कंट्रीज स्पेशली हैं, सबसे नंबर वन है ईरान, उसके बाद सऊदी और तीसरे नंबर पर इस वक्त अमेरिका आ रहा है। कुछ सालों में ये पता लगाया जा रहा है और ये रिसर्च हो रही है कि अमेरिका ईरान को पीछे छोड़ देगा in case of petrol, petrol की सप्लाई में। तीन कंट्रीज़ पर हम डिपेंड हैं, ज़्यादा हम ईरान और सऊदी पे डिपेंड हैं। जब हम वहाँ से तेल ख़रीदते हैं और ख़रीदने के बाद यानी भारत सरकार उसका इंपोर्ट करवाती है भारत में, तो उस पर लगता है दो तरह का टैक्स जो जीएसटी में एक्सक्लूडेड है, यानी जीएसटी में जो है ही नहीं। एक लगती है Ecxise duty जो कि central government लगाती है, और एक लगता है value added tax वैट जो लगाती है state government. Excise duty central government का काम होता है, वैट यानी वैल्यू एडेड टैक्सेस लगाना ये State government का काम होता है। तो Ecxise duty लगी, उसके बाद जब वो स्टेट में आया तो उस पर लग गया वैट। तो अगर मान लीजिए बीस रुपये India की इकोनॉमी के हिसाब से बात करते हैं, India रुपीज़ में बात करते हैं, मान लीजिए बीस रुपीज़ का तेल भारत में इंपोर्ट होकर आया, पर लीटर बीस रुपये उसकी कॉस्ट है, वो आप तक पहुंचते पहुंचते, आपकी जेब तक पहुंचते, आपकी गाड़ी तक पहुंचते पहुंचते उस तेल की प्राइस पहुंच जाएगी एट्टी एट्टी फाइव। इतना बड़ा फ़र्क आता है। यानी Ecxise duty बहुत लगती है और वैट बहुत लगता है, जिसकी वजह से प्राइजेस हाइक हो जाते हैं। तो in the case of lockdown, lockdown में प्राइजेस सबके नीचे आ गए थे, कोई एक्सपोर्ट इंपोर्ट दुनिया में नहीं हो रहा था, सारे प्राइजेस नीचे गिर गए थे, सारी चीज़ों के, सारे कमोडिटीज़ के, सारी सर्विसेज के। अचानक से ये हाइक इसलिए आया क्योंकि सरकार का जो जीएसटी का आंकड़ा था, आपने देखा था, वो भी बहुत कम आया था इन द इन इन लॉकडाउन, और इकोनॉमी माइनस में चली गई थी। तो सरकार को एक रास्ता दिखा लॉकडाउन के बाद वापस जीएसटी को उसकी पटरी पे लाने के लिए और वापस इकोनॉमी को स्टेबलाइज करने के लिए। हम लोग एज अ कंज्यूमर, हम लोग की जेब पे भारी का भारी जो है प्राइसेस हम लोग की जेब पे पड़ रहे हैं, जो हमें पे करना पड़ रहा है, ताकि इंडियन इकोनॉमी रिवाइव हो सके, ताकि जीएसटी फिर से वापस अपनी पटरी पे आ सके। दो कारण मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं, दोनों याद रखिएगा। एक तो जीएसटी और इकोनॉमी को स्टेबलाइज करने की बात थी, इसलिए Ecxise duty और वैट लगाया गया, और दूसरा ये कि लॉकडाउन के समय में जो इकोनॉमी बिल्कुल से नीचे चली गई थी, crude oil के प्राइसेस भी बहुत गिर गए थे। आप लॉकडाउन के डेटा उठाकर देखिए, इस वक्त, इस वक्त जो चल रहा है वो है sixty three point three डॉलर पर बैरल, ये प्राइस है crude oil का बाहर, यानी आउटसाइड द कंट्री। वो जब भारत में आता है, रिफाइन होते होते उस पर Ecxise duty लगती है, Ecxise duty, उसके बाद वैट लगता है, तो central government से होता होता जब वो आपके जेब तक पहुंचता है, आप किसी स्टेट में रहते हो, आप किसी इलाहाबाद जैसे सिटी में रह रहे हो, किसी और सिटी में रह रहे हो, प्राइजेस आसमान छू लेते हैं just because of VAT and just because of excise duty. तो एक्चुअली पेट्रोल का दाम मार्केट में ज़्यादा नहीं है। हाँ, ये ज़रूर देखा गया कि लॉकडाउन के बाद जब लॉकडाउन खुला, ओपन हुआ, तो इंटरनेशनल मार्केट में crude oil का प्राइस 50% बढ़ गया, ये देखा गया। पूरा 100% नहीं बढ़ा बट 50% बढ़ गया। बट उस पर उस 50% उधर बढ़ा, भारत आते आते उस पर एक्साइज और वैट लगा। तो आपको हैरान और परेशान होने की ज़रूरत नहीं ना। आप इकोनॉमिकली अगर समझिएगा कि पेट्रोल में आग क्यों लगी हुई है तो आपके दिल को चैन आ जाएगा और आप बिल्कुल शांति से गाड़ी चलाएंगे। उधर पेट्रोल चलेगा मगर इधर आपका दिल नहीं चलेगा। थैंक यू, देखते रहिए वीडियो और शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए।